आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी झटपट बनने वाला Bread Chop. आप सभी ने टोस्ट सैंडविच या वड़ा पाव तो खाया होगा, पर इस तरह से Bread Chop नहीं खाया है तो एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। स्टफिंग के लिए चटपटा टेस्टी ड्राई मसाला और स्पेशल ग्रीन चटनी बनाएंगे, जिससे Bread Chop का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा।
जय जिनेंद्र, welcome to My Jain Recipe. मैं हूं जीनल। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करिए, उससे मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगी। Bread Chop बनाने के लिए सबसे पहले हम स्टफिंग तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ चार कच्चे केले को बॉईल करके छिलका निकाल दिया है। अब इसे हम इस तरह अच्छे से मैशर से मैश कर लेंगे। तो केले जब गर्म हो तभी हम मैश कर लेंगे। अब ड्राई मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ एक टीस्पून सूखा धनिया, आधी टीस्पून जीरा, आधी टीस्पून सौंफ, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी टीस्पून सौंठ पाउडर, थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड करेंगे। तो कसूरी मेथी हमें थोड़ी सी ही ऐड करना है। अब इसमें वन फोर्थ टीस्पून अजवाइन को थोड़ा क्रश करके फिर ऐड करेंगे और वन फोर्थ टीस्पून हींग, वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर, आधी टीस्पून आमचूर पाउडर। अब सारे मसाले को हम मिक्सर बाउल में ऐड कर देंगे और फिर अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो सूखा धनिया और जीरा को हमें दरदरा ही ग्राइंड करना है। तो देखिए यहाँ मसाला ग्राइंड करके तैयार है। अब हम स्टफिंग बनाएंगे। तो स्टफिंग के लिए मैंने यहाँ पैन गरम करने रख दिया है। अब इसमें एक टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे और ऑयल को हम इस तरह पैन में थोड़ा स्प्रेड कर देंगे, जिससे स्टफिंग कढ़ाई में चिपकेगा नहीं। अब इसमें एक टीस्पून हरी मिर्ची की पेस्ट ऐड करेंगे और हल्का सौते करेंगे। साथ में जो ड्राई मसाला पीस के रखा है वो भी ऐड कर लेंगे और हल्का सौते करेंगे। गैस की फ्लेम स्लो रखेंगे और वन फोर्थ कप पानी ऐड करेंगे और मसाले को अच्छे से सौते करेंगे। तो थोड़ा सा पानी ऐड करने से मसाले जलेंगे नहीं और मसाले अच्छे से सौते हो जाएंगे। तो देखिए मसाले में से इस तरह थोड़ा ऑयल रिलीज़ हो जाएगा, तब हम मैश किए हुए कच्चे केले को ऐड कर देंगे और एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। तो कच्चे केले को हम इस तरह थोड़ा प्रेस करते हुए मिक्स करेंगे। साथ में हम थ्री फोर्थ टीस्पून नमक और वन फोर्थ टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बाकी सारे मसाले हमने पहले ऐड कर दिया है, तो और कोई भी मसाला ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। साथ में वन फोर्थ कप बॉईल किए हुए मटर ऐड करेंगे। अगर आप मटर को स्किप करना चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। दो टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक टीस्पून नींबू का रस और एक टीस्पून चीनी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो नींबू का रस और चीनी भी आप चाहो तो स्किप कर सकते हो, पर कच्चे केले के स्टफिंग में थोड़ा सा मीठा और खट्टा रहेगा तो टेस्ट अच्छा आएगा। तो स्टफिंग बनकर तैयार है। अब हम ग्रीन चटनी बनाएंगे। उसके लिए छोटे मिक्सर बाउल में दो हरी मिर्ची ऐड करेंगे और साथ में छः से सात करी पत्ते, वन फोर्थ कप पुदीने के पत्ते और एक कप हरा धनिया डंठल के साथ ही ऐड करेंगे।
साथ में एक टेबलस्पून रोस्टेड चना दाल यानी दालिया ऐड करेंगे, आधी टीस्पून नमक, आधी टीस्पून काला नमक, वन फोर्थ टीस्पून जीरा, वन फोर्थ टीस्पून हींग, वन फोर्थ टीस्पून चीनी और डेढ़ टीस्पून नींबू का रस ऐड करेंगे और दो टेबलस्पून पानी ऐड करके फाइन ग्राइंड कर लेंगे। तो ये चटनी में हमें बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है। तो देखिए चटनी बनकर तैयार है। अब इसे हम एक बाउल में निकाल देंगे और चटनी की कंसिस्टेंसी भी आप देख सकते हो, इस तरह थोड़ी गाढ़ी रखेंगे। अब हम बैटर बनाएंगे तो उसके लिए मैंने यहाँ दो कप बेसन लिया है। अब इसमें आधे टीस्पून नमक, आधे टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर, वन एथ टीस्पून हींग, वन फोर्थ टीस्पून अजवाइन को थोड़ा क्रश करके ऐड करेंगे। अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके मीडियम थिक बैटर तैयार करेंगे। तो बैटर हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, नहीं तो अच्छे से कोट नहीं हो पाएगा और न ज़्यादा गाढ़ा रखना है। तो इसी तरह हमें थोड़ा मीडियम थिक बैटर तैयार करना है। तो पानी हम थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे और एकदम स्मूथ बैटर तैयार करेंगे, तो एक भी लम्स नहीं रहना चाहिए। अब बैटर को हम पाँच से सात मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। तो देखिए यहाँ Bread Chap बनाने के लिए मैंने यहाँ दो ब्रेड स्लाइस को इस तरह राउंड शेप में कट कर लिया है। अब इस पर हम चटनी बनाई थी वो स्प्रेड कर लेंगे। तो दोनों स्लाइस पे हमें चटनी अच्छे से स्प्रेड कर देना है। मैंने यहाँ मीडियम स्पाइसी चटनी बनाई है तो उस हिसाब से स्प्रेड कर रही हूँ। अगर आपकी चटनी स्पाइसी है तो आप वैसे ही स्प्रेड करेंगे, क्योंकि स्टफिंग में भी हमने हरी मिर्ची का यूज़ किया है। अब इसे हम दोनों स्लाइस को इस तरह एक के ऊपर एक रख लेंगे और फिर ऊपर की साइड हम इस तरह स्टफिंग को स्प्रेड कर लेंगे। तो देखिए स्टफिंग में हमने थोड़ा पानी ऐड किया था तो अच्छे से स्प्रेड कर सकते हैं, क्योंकि कच्चे केले का स्टफिंग जल्दी से ड्राई हो जाता है। तो देखिए ब्रेड की दोनों साइड हमें इस तरह स्टफिंग को अच्छे से स्प्रेड कर देना है। अब इसे हम फ्राई करने वाले हैं। तो इसी तरह मैंने दूसरा Bread Chop भी रेडी कर दिया है। अब जो हमने बेसन का बैटर बनाया था वो भी हमने तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से फेंट लिया है। अब इसमें वन एथ टीस्पून इनो ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए इनो हमें इसी तरह थोड़ा ही ऐड करना है, जिससे Bread Chop ऊपर से फुला फुला बनेगा। अगर इनो ज़्यादा ऐड कर देंगे तो ऑयली हो जाएगा। अब हम एक Bread Chop को इस तरह बैटर में अच्छे से डिप कर लेंगे, यानी ये अच्छे से कोट हो जाना चाहिए। अब इसे हम फ्राई करेंगे तो ऑयल भी अच्छे से गर्म होना चाहिए। अब Bread Chop को ऑयल में डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। तो इस तरह हमें जाली की मदद से ऊपर की साइड भी थोड़ा ऑयल डालते जाना है, जिससे ऊपर का लेयर थोड़ा ड्राई हो जाएगा। अब हम इसे पलट देंगे। तो पलटने वक्त हमें ध्यान रखना है। इसी तरह हमें दोनों बाजू पलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है।
तो देखिए एक ब्रेड चॉप फ्राई हो चुका है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल देंगे और इसी तरह हम दूसरे ब्रेड चॉप को भी फ्राई करेंगे। तो ब्रेड चॉप को फ्राई करने वक्त ध्यान रखना है कि स्लो फ्लेम पर फ्राई नहीं करना है, मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे, जिससे ये बिल्कुल ऑयली नहीं बनेगा। अब इसे हम फोर पार्ट में कट कर लेंगे। आप चाहो तो सिर्फ एक कट लगाकर दो पार्ट में भी सर्व कर सकते हो। तो देखिए कट कर लिया है और मैं इसे आपको पास से भी दिखा रही हूँ। तो देखिए अंदर से भी एकदम टेम्पटिंग है और ये दिखने में जितना अच्छा है उतना ही खाने में भी टेस्टी है। तो आप भी ब्रेड चॉप को एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना। अब इसे हम गर्मा गर्म सर्विंग प्लेट में सर्व कर देंगे। तो बिना कट किया हुआ ब्रेड चॉप को भी आप देख सकते हो। बहुत ही मज़ेदार जैन ब्रेड चॉप बनकर तैयार है। तो इसे हम तीखी और मीठी चटनी के साथ सर्व करेंगे। तो गर्मा गर्म ब्रेड चॉप को आप डिनर के लिए या फिर कोई गेस्ट आए तब भी बना सकते हो। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप भी डिनर के लिए एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगा।
Thank you so much for watching.